आज हम करेंगे दल पद्धति के दोष, demerits of party system. राजनीतिक दलों के लाभों की विवेचना से यह निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता कि राजनीतिक दल हमेशा अच्छे ही होते हैं। इनके कुछ कार्य ऐसे हैं जो इनके दोषों में सम्मिलित किए जा सकते हैं। पहला, जनता में द्वेष और कटुता की भावना पैदा करना। राजनीतिक दलों के कारण जनता में कटुता की भावना उत्पन्न होती है। वे जनजीवन में बेईमानी, भ्रष्टाचार, अवसरवादिता जैसी बुराइयाँ फैलाते हैं। निर्वाचन के समय वे नैतिक मूल्यों को भुलाकर मिथ्या प्रचार करते हैं और जनता को गुमराह करते हैं। राजनीतिक दल सार्वजनिक प्रश्नों पर एकाकी विचार प्रस्तुत करते हैं और अन्य दलों के नेताओं पर कीचड़ उछालकर अपने दल को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। लॉर्ड ब्राइस ने कहा है कि दल सामान्य देशभक्ति की जगह क्रोध और कड़वाहट लोगों में भर देते हैं। देश की एकता पर आघात पहुंचाते हैं। ये दल देश की जनता को दो या अधिक भागों में विभाजित करके राष्ट्रीय एकता को ठोस पहुंचाते हैं। राजनीतिक दल चाहे कितने भी राष्ट्रीय आधार पर बनाए गए हों, कई बार उनके कार्यक्रम राष्ट्र विरोधी और गुटबंदी जैसी संकीर्णताओं को जन्म देते हैं। ब्राइस ने बोला है कि दल केवल व्यवस्थापिका सभा की ही नहीं, बल्कि राष्ट्र को भी दो परस्पर विरोधी पक्षों में बांट देते हैं। सर्वोत्तम व्यक्तियों की उपेक्षा करते हैं। दलीय शासन प्रणाली के अंतर्गत केवल बहुमत प्राप्त दल के प्रभावशाली लोग ही मंत्री या उच्च पदों पर आसीन किए जाते हैं। बहुत से नेता जो विपक्ष में आते हैं, उनकी सेवाएँ शासन को रचनात्मक रूप से नहीं मिल पाती हैं। कई बार दल पद्धति के कारण एक स्वाभाविक परिणाम ही होता है कि विरोधी पक्ष उचित अनुचित पर ध्यान दिए बिना सरकार के कार्यों का विरोध करता है। विरोधी पर शासन के उन कार्यों की आलोचना भी करते हैं जो लोकहित की दृष्टि से आवश्यक होती है। कई बार संसद एक राजनीतिक अखाड़ा बन जाती है, जहाँ वाद विवाद और आपसी झगड़ों में जनहित को कहीं भुला दिया जाता है। इससे अधिनायक को प्रोत्साहन मिलता है। इसके परिणाम स्वरूप बहुमत दल की सरकार ही बनती है और बहुमत दल उसे जनता की सरकार बताता है। उससे अल्पमत की उपेक्षा होती है। संसदीय शासन प्रणाली में बहुमत की सरकार के नाम पर मंत्रिमंडल अथवा प्रधानमंत्री अपनी तानाशाही स्थापित कर देते हैं। दल प्रणाली से भ्रष्टाचार का जन्म होता है। निर्वाचन में येन केन प्रकारेण अपने उम्मीदवारों को विजयी बनाने के लिए दल हर प्रकार के भ्रष्ट तरीकों को अपनाता है और अप्रत्यक्ष रूप से अनेक तरीकों से दल को लाभ पहुंचाता है।
अमेरिका में राजनीतिक लूट प्रथा दलीय भ्रष्टाचार का एक प्रत्यक्ष उदाहरण है। दल व्यवस्था से व्यक्तिगत स्वतंत्रता का भी हनन होता है। आजकल दल समस्त निर्णय उच्च स्तरीय नेताओं के द्वारा ही लिए जाते हैं। सामान्य सदस्यों की कोई आवाज़ ही नहीं होती। लेकॉक ने कहा है कि दल प्रणाली उसी व्यक्तिगत विचार और कार्य संबंधी स्वतंत्रता का दमन करती है, जिसे लोकतंत्रात्मक सरकार का आधारभूत सिद्धांत समझा जाता है। दल पद्धति से गुटबंदी पैदा होती है। सफल दलीय व्यवस्था के लिए कुछ शर्तें हैं, जैसा शिक्षा का प्रसार किया जाना चाहिए, गरीब जनता को आर्थिक स्थिति में सुधार किया जाना चाहिए जिससे राजनीतिक दल उन्हें ना खरीद सकें। विविध राजनीतिक दलों के सदस्यों में एक दूसरे के प्रति सहिष्णुता की भावना विकसित होनी चाहिए। सिद्धांतों के आधार पर दलों का संगठन होना चाहिए, न कि धर्म, संप्रदाय और संकुचित दृष्टिकोणों के आधार पर। राजनीतिक दलों की संख्या कम होनी चाहिए, अर्थात दो या दो से अधिक दल नहीं होने चाहिए। किसी भी देश में बुनियादी समस्याओं के बारे में विभिन्न दलों में आम सहमति होनी चाहिए। यदि दलों में आम सहमति नहीं होगी तो संघर्ष और प्रतिस्पर्धा का राजनीति से शुरुआत होगी। ऐसी राजनीति राष्ट्रीय हित के प्रतिकूल रहती है। प्रतिनिधिक सरकार में दल अपरिहार्य हैं। दल की वैधानिक सरकार को जनशक्ति और गति देकर उसे परिचालित करते हैं। अतः राजनीतिक दलों को इन दोषों से दूर रहना चाहिए।